हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 13 करेंगे, जो कि class 6 की है और विषय है सामाजिक विज्ञान। ये वर्कशीट 9 नवंबर 2020 की है। ये वर्कशीट 9 नवंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट, खेती और चरवाहे की शुरुआत। तो आइए देखते हैं बेटा आज की वर्कशीट हम। पुरुष, पुरुषों, महिलाओं और बच्चों ने संभवतः कई चीज़ें देखी, जैसे कहाँ पर, कहाँ कहाँ पर खाद्य पौधे उगाए जाते हैं। फिर पिछली वर्कशीट में हमने देखा था कि जो हंटर गैदरर थे वो किस तरह से अब, अभी तक क्या कर रहे थे, वो भोजन के लिए एक जगह से दूसरी जगह पे अपने फूड के लिए, पानी के लिए एक जगह से दूसरी जगह जा रहे थे। लेकिन धीरे धीरे उन्होंने एक जगह पर रुकना शुरू कर दिया था। और अब जब वो एक जगह पर रुकने लग गए तो उन्होंने अपने खाने का भी इंतज़ाम एक जगह पे करना शुरू किया। तो उन्होंने खेती शुरू कर दी और जानवरों को पालना शुरू कर दिया ना। तो आज जो वर्कशीट है हम उसके बारे में जानेंगे। तो देखिए क्या लिखा गया है बेटा, पुरुषों और महिलाओं बच्चों ने संभवतः कई चीज़ें देखी। जब वो रुकने लगे तो उन्होंने कई चीज़ें देखी कि कहाँ कहाँ पर खाद्य पौधे पाए जाते हैं, कि जो खाद्य पदार्थ है, खाद्य पौधे हैं वो कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं, बीज कैसे डंठल से टूट कर गिरते हैं, जो बीज हैं वो डंठल से टूटकर कैसे ज़मीन पर गिरते हैं, ज़मीन पर बीजों का गिरना, उनमें से नए पौधे उगाना, उन्होंने सब बातें नोट करी बेटा। ऐसा नहीं है कि एक ही दिन में ये सब हुआ होगा, इसके लिए बहुत लंबा टाइम लगा होगा। ये सब कंटिन्यूसली वो इसको देखते रहे, नोट करते रहे कि कैसे खाद्य पदार्थ से जो पौधे हैं वो खाद्य पदार्थ कौन कौन से पौधे कहाँ पाए जाते हैं, कैसे बीज निकलते हैं, बीजों में से ज़मीन पर गिरना और नए पौधों का उगना। इस तरह उन्होंने पौधों की देखभाल करना शुरू कर दिया। धीरे धीरे क्या हुआ, उन्होंने देखा कि एक पौधा, पौधा अगर उगा है वो धीरे धीरे बड़ा हो रहा है, उसमें से बीज फल निकल रहे हैं। तो धीरे धीरे उन्होंने क्या किया, पौधों की देखभाल करना शुरू कर दिया। उन्हें पक्षियों और जानवरों से बचाने के लिए कोशिश की होगी। अब देखो बहुत पक्षी और दूसरे जानवर थे जो उनको खाना चाहेंगे, तो धीरे धीरे उन्होंने क्या किया, बाकी दूसरे जानवरों से, दूसरे पक्षियों से उन पौधों को बचाना शुरू किया ताकि वे बढ़ सके और उनमें से बीज पक सके। इस तरह इस प्रकार धीरे धीरे किसान बन गए। इस प्रकार जो लोग थे वो धीरे धीरे क्या हुए, किसानी मतलब धीरे धीरे किसान बन गए, खेती करना उन्होंने शुरू कर दिया। तो अब उन्होंने एक जगह देखो पहले क्या कर रहे थे, वो एक जगह एक जगह खाना खा रहे थे, फिर वहाँ पे जब खाना खत्म हो रहा था तो फिर वो दूसरी जगह जा रहे थे। लेकिन अब उन्होंने क्या कर दिया, किसानी खेती करनी शुरू कर दी, जिससे क्या हुआ, अब वो एक जगह पर रुक रहे हैं, एक जगह पर लंबे समय तक रह रहे हैं। आगे देखो क्या कहते हैं, इसी तरह लोगों ने जानवरों के लिए भी अपने घरों के आसपास खाना छोड़कर उन्हें आकर्षित कर उन्हें पालतू बनाया। अब देखो लोग तो यहाँ पे रह ही रहे थे, उन्होंने क्या किया, जो जानवर थे कुछ जानवरों को पालतू बनाना शुरू किया।
सबसे पहले जिस जानवर को पालतू बनाया होगा वह कुत्ते का जंगली पूर्वज होगा। तो सबसे पहले क्योंकि उन्हें अपनी भी तो सुरक्षा चाहिए, वो जंगल में रह रहे हैं तो उन्हें जंगली जानवरों से सुरक्षा करनी चाहिए, सुरक्षा चाहिए ना अपने लिए। तो सबसे पहले उन्होंने कुत्तों को जंगली, कुत्तों के जो जंगली पूर्वज हैं उन्हें पालतू बनाया होगा। बाद में उन लोगों ने जानवर को प्रोत्साहित किया और उनके घरों के आसपास आने लगे। अब धीरे धीरे उन्होंने रोज अगर जानवरों को खाना देंगे तो क्या हुआ, जानवर उनकी तरफ आने लगे। ये जानवर भेड़, बकरी, मवेशी, भेड़, बकरी, मवेशी, सुअर के झुंड में रहते थे। उनमें से ज़्यादातर घास खाने वाले थे। ऐसे जानवरों को उन्होंने अपने मतलब पालतू बनाने की कोशिश की जो क्या थे, घास खाने वाले थे। अक्सर लोग इन जानवरों को अन्य जंगली जानवरों के हमलों से बचाते थे। इस तरह वे चारावाहे भी बन गए। मतलब चारावाहे का मतलब है कि पालतू जानवरों को पालने वाले। अब क्या हुआ, धीरे धीरे उन्होंने क्या किया, इन जानवरों को जो उनके पास आने लगे उनकी रक्षा भी करने लगे। इसीलिए जो जानवर थे वो उनके पास रहने लगे और इस तरह वे चारा चारवाहे भी बन गए। देखो दो चीज़ें देखी, एक तो उन्होंने यहाँ किसानी सीखी और उसके अलावा वो क्या बन गए, चरवाहे भी बन गए। नेक्स्ट देखो क्या लिखा गया है बेटा, बसने की प्रक्रिया वह है जिसमें लोग पौधों को उगाते हैं और जानवरों की देखभाल करते हैं। तो देखो क्या हुआ, अब धीरे धीरे वो बसना शुरू हो गए, एक जगह पर लंबे टाइम तक रुकना शुरू हो गए। अब इसके लिए देखो उन्होंने क्या किया, अपने आसपास पौधों को अपना खाने का अरेंजमेंट कर लिया ना, अपने आसपास में उन्होंने पौधों को लगा लिया, जानवरों की देखभाल करने लग गए। तो क्या हुआ, वो एक समय तक लंबे टाइम तक एक जगह बसना शुरू कर दिया। तो देखो क्या लिखा गया, बसने की प्रक्रिया वह है जिसमें लोग पौधों को उगाते हैं और जानवरों की देखभाल करते हैं। अपनाए गए पौधे और जानवर, और जिन जानवरों को और पौधों को वो अपना लेते थे वे जंगली पौधों और जानवरों से अलग होते थे। वो जिन जानवरों को उन्होंने पालतू बनाया है या जिन पौधों को वो उगा रहे हैं वो क्या है, जंगली पौधों और जंगली जानवरों से बिल्कुल अलग थे। ऐसा इसलिए है क्योंकि लोग पालतू जानवरों को पालतू बनाने के लिए चुनते थे, क्योंकि लोग क्या करते थे, जानवरों को पालतू बनाने के लिए चुनना पड़ता था उनको। अगर वो पौधों को उगा रहे हैं या वो जानवरों को पालतू बना रहे हैं तो उनको उनमें से उनको सिलेक्शन मतलब सिलेक्ट करते थे कि इन इन जानवरों को हम पालतू बना सकते हैं और इन पौधों की हम खेती कर सकते हैं। उदाहरण के लिए वे उन पौधों और जानवरों का चयन करते थे जिनमें बीमारी का खतरा नहीं होता। वो ऐसे पौधे लगाएंगे जिसमें क्या हो, किसी तरह की बीमारी ना लगे, या ऐसे जानवरों को पालते थे जिनमें क्या हो, कोई बीमारी ना हो, जो उनकी भी रक्षा कर सके, दोनों मतलब एक दूसरे की मदद कर सके। एक बार फिर हम इसको रीडिंग करते हैं। बसने की वह प्रक्रिया, बसने की प्रक्रिया वह है जिसमें लोग पौधों को उगाते हैं और जानवरों की देखभाल करते हैं। अपनाए गए पौधे और जानवर जंगली पौधों और जानवरों से अलग होते थे। ऐसा इसलिए क्योंकि जानवरों और जानवरों को पालतू बनाने के लिए लोग क्या करते थे, उनको चुनते थे। उदाहरण के लिए वे उन पौधों और जानवरों का चयन करते थे जिनमें बीमारी का खतरा नहीं होता था। आगे देखिए क्या लिखा गया है, जीवन का एक नया तरीका। अब उन्होंने क्या हुआ, एक नया तरीका सीख लिया। पहले उनका जो जीवनी का तरीका था वो बिल्कुल अलग था। वो अपने खाने के लिए नदी पानी के पास में रहते थे और एक जगह जब खाना खत्म हो जाता था तो दूसरी जगह चले जाते थे, जानवरों का शिकार करते करते उनके पीछे निकल जाते थे। लेकिन अब उन्होंने क्या एक नया तरीका सीख लिया। यदि आप एक बीज लगाते हैं तो आप देखेंगे कि इसमें बढ़ने में कुछ समय लगता है।
कई दिन, हफ्तों, महीने या कुछ मामलों में तो वर्षों के लिए भी हो सकता है। अगर एक बीज लगाया जाता है तो बेटा उसको ग्रो होने में कई बार तो अगर कुछ दिन भी लग सकते हैं, हफ्ते भी लग सकते हैं, और कई बार कुछ ऐसे बीज होते हैं जिसको पकने में कितना टाइम लग जाता है, कई वर्षों का समय भी लग जाता है। जब लोगों ने पौधों को उगाना शुरू किया तो इसका मतलब था कि उन्हें पौधों की देखभाल करना, पानी निकालना, निराई करना, पशु पक्षियों को भगाए जाने तक लंबे समय तक एक ही जगह पर रहना पड़ता और फिर अनाज का उपयोग सावधानी से किया जाता। अब देखो उन्होंने क्या शुरू कर दिया, जब उन्होंने क्या किया, खेती करना शुरू कर दी तो उनके साथ उनके कई काम बढ़ गए। क्या देखो, पौधों को लगाना शुरू किया, इसका मतलब था कि पौधों की देखभाल भी हो गया, उन्हें पानी पानी देना, निराई करना, उनके पशु पक्षियों को अगर वहाँ कोई पशु पक्षी आ रहा तो उसको भगाना, लंबे समय तक एक जगह रुकना, वैसा तो है नहीं कि एक जगह खेती करके कहीं चले जाएंगे, लंबे समय तक एक जगह रुकना पड़ता था। और फिर अनाज का उपयोग सावधानी से करना, अब जो अनाज आया है उसका उपयोग भी तो उन्हें क्या करना है, सावधानी से करना है। क्योंकि अनाज को भोजन और बीज दोनों में संग्रहित किया जाता है। देखो अब अनाज का क्या उपयोग किया जाता है, एक तो भोजन के रूप में जिसे खा रहे हैं, और एक नेक्स्ट के लिए उसको संग्रहित करना मतलब भंडारण के रूप में उसको रखना। इसीलिए लोगों ने इसे भंडारण के बारे में सोचना शुरू किया। अब लोगों ने क्या किया कि जो बीज है, हम जैसे गेहूं का बीज हम खा रहे हैं, उसको हमें अगले साल के लिए भी तो रखना होगा, तो उसके लिए उन्होंने क्या किया, भंडारण के बारे में भी सोचा। कई क्षेत्रों में उन्होंने मिट्टी के बड़े बड़े बर्तन बनाने शुरू किए, टोकरियां बनाई और ज़मीन में गड्ढे खोद दिए। अब उन्होंने क्या किया, मिट्टी के बर्तन बना के उनके अंदर कुछ बीज तो वो रख देते थे और कुछ को वो अनाज के तौर पर खा लेते थे। तो यहाँ देखो लिखा है अनाज के उपयोग, तो देखो क्या है, बीज के रूप में, बीज के रूप में किया जाता था, उसको स्टोर करके रख देते थे बीज के रूप में, खाद्य के रूप में, खाने के रूप में किया जाता था, उपहार के रूप में किसी को गिफ्ट देने के लिए किया जाता था, या भंडारण के रूप में कि उसको स्टोर करके आप रख लो। ठीक है स्टूडेंट, तो आज की हमने वर्कशीट देख ली है बेटा, बहुत ईजी और बहुत अच्छी वर्कशीट आई है। अब हम इसके करते हैं क्वेश्चन आंसर। लोगों ने खेती कैसे सीखी? तो बेटा अभी हमने बहुत अच्छे से सीखा है कि लोगों ने पहले सब कुछ ऑब्जर्व किया, जो उस टाइम के जो लोग थे उन्होंने ऑब्जर्व किया कि कैसे कैसे बीज निकल रहे हैं, पौधे लग रहे हैं। उसके बाद उन्होंने उस प्रोसेस को लंबे टाइम तक देखा और धीरे धीरे फिर वो उससे रिलेटेड वो खेती करना सीख गए। तो आइए करते हैं इसका आंसर। तो देखिए आंसर बेटा, देखिए यहाँ से फर्स्ट पैराग्राफ जो है वो इसका पूरा आंसर है, पूरा डिटेल में दिया गया है, थोड़ा सा लेंथी हो जाएगा बट आपको लिखना पड़ेगा। देखो बेटा, पुरुषों, महिलाओं और बच्चों ने संभवतः कई चीज़ें देखी कि कहाँ कहाँ पर खाद्य पौधे पाए जाते हैं, कैसे बीज के डंठल टूट कर गिरते हैं, ज़मीनों पर बीजों बीजों का गिरना, नए पौधे उगाना, इस तरह उन्होंने पौधों की देखभाल करना शुरू कर दिया होगा। उन्होंने उन्हें पक्षियों और जानवरों से बचाने के लिए कोशिश की होगी ताकि वे बढ़ सके और बीज पक सके। इस तरह धीरे धीरे वे किसान बन गए। तो ये है आपके फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर बेटा। आइए अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। देखिए क्या लिखा गया है बेटा क्वेश्चन नंबर टू में, बसने की प्रक्रिया क्या है। क्वेश्चन नंबर टू, बसने की प्रक्रिया क्या है। तो देखते हैं हम।
देखिए यहाँ पे बहुत अच्छे से दिया गया है। क्वेश्चन नंबर टू, बसने की प्रक्रिया वह है जिसमें लोग पौधों को उगाते हैं और जानवरों की देखभाल करते हैं। तो ये है आंसर नंबर टू। बेटा क्या है, देखो लोगों ने क्या शुरू कर दिया, एक जगह पर वो बस गए, उन्होंने क्या किया, पौधों को लगाना शुरू कर दिया और क्या हुआ, जानवरों की देखभाल करने लग गए। ठीक है, तो इसलिए क्या हुआ, लंबे समय तक जो लोग थे वो एक जगह पर रुक रहे थे। तो इस प्रोसेस को हमने क्या कहा है बेटा, बसने की प्रक्रिया। बसने की प्रक्रिया वह है जिसमें लोग पौधों को उगाते हैं और जानवरों की देखभाल करते हैं। तो आइए करते हैं प्रश्न नंबर तीन। इसे ऐसे भी लिख सकते हैं बेटा हम कि लोगों, लोग पौधों को उगाने के लिए, पौधों को उगाने के लिए, उगाने के लिए और जानवरों की देखभाल के लिए, जानवरों की देखभाल के लिए, देखभाल के लिए बेटा लिख लीजिए आप, यहाँ पे मैं लिखवा रही हूँ आपको, एक बार रिपीट करती हूँ। लोग पौधों को उगाने के लिए और जानवरों की देखभाल के लिए लंबे समय तक एक स्थान पर रुकने लगे, इसे हम बसने की प्रक्रिया कहते हैं। ठीक है, यहाँ तक भाई आगे लिखाती हूँ। आंसर नंबर टू है बेटा ये, लोग पौधों को उगाने के लिए और जानवरों की देखभाल के लिए एक स्थान पर, एक स्थान पर लंबे समय तक, समय तक रुकने लगे, रुकने लगे, इसे बसने की प्रक्रिया कहते हैं। इसे बसने की प्रक्रिया कहते हैं। आप चाहे तो पहला जो मैंने वो बताया वहाँ से लिख लीजिएगा, अदरवाइज यहाँ से आप लिख लीजिएगा। ठीक है, लोग एक स्थान पर लंबे समय तक जानवरों की देखभाल के लिए और पौधे उगाने के लिए एक जगह पर लंबे समय तक रुकने लगे, एक स्थान पर लंबे समय तक रुकने लगे, इसे हम बसने की प्रक्रिया कहते हैं। तो बेटा जो आपको आंसर सही लगता है आप वो लिख लीजिएगा। ठीक है, या तो आप यहाँ से लेके यहाँ तक लिख लीजिएगा बेटा, इसमें बट थोड़ा सा शॉर्ट दिया गया है, प्रॉपर आंसर आ नहीं रहा है, इसीलिए मैंने इसको दोबारा आपको जो भी करवाया है आप वो कर लीजिएगा। अब हम करते हैं उत्तर नंबर तीन। देखिए प्रश्न क्या है, अनाज के उपयोग के तरीके क्या थे? तो अनाज के उपयोग के तरीके बेटा बहुत अच्छे से दिया गया है, आंसर नंबर तीन है ये, बीज के रूप में, खाद्य के रूप में, उपहार के रूप में और भंडारण के रूप में। तो चार तरह से अनाज का उपयोग किया जाता था। तो बेटा आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपनी टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.